Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक और नया एक्सपीरियंस वीडियो और ये हमारा एक्सपीरियंस वीडियो नंबर है थर्टी एट्थ। और आज के वीडियो में हम जानेंगे कि एक नया जो आपको करने को मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, बर्तन धोने के लिए तैयार हो जाए, जो मैंने आपको थंबनेल में दिखाया है। जी हाँ, ये ऐड हो चुका है आपके ट्रेड टेस्ट में। तो आज हम बताएंगे कि कैसे आज हमारे स्टूडेंट्स के साथ क्या-क्या स्टेप्स फॉलो किया गया और किस प्रकार वहाँ पे सिलेक्शन हुआ। तो इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखिएगा। हम आपको आज ये भी बताने वाले हैं कैसे आपको अपने ट्रेड टेस्ट सेंटर पे पहुंचना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने स्मार्ट न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि स्मार्ट न्यूज़ चैनल पे आपको RPF ancillary constable का जो ट्रेड टेस्ट है उसका पूरा एक्सपीरियंस वीडियो यहाँ पे अपलोड होता है। और डेली दोस्तों आपको दो वीडियो अपलोड कर दी जाती है आपके लिए, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अनुभव सीखने को मिले। चलिए दोस्तों, अब स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, आज हम बता दें आपको सबसे पहले डॉक्यूमेंट से हमेशा स्टार्ट करते हैं और आज भी हम सेम वैसा ही करेंगे, ताकि हमारे नए व्यूवर्स को, जो भी हमारे नए व्यूवर्स आते हैं हमारे चैनल पे, तो उन्हें ये ना हो कि कुछ उनके लिए मिस आउट हो जाए। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको फास्ट फास्ट बता देता हूँ, आपको आपका एडमिट कार्ड जो है तैयार रखना है और इसकी दो कॉपी लेनी है। नंबर दो पे आते हैं हम, हमारे मार्कशीट यानी दसवीं और बारहवीं, इसका आपको क्या करना है, जेरोक्स करना है दो कॉपी। सभी का मैं जितना कॉपी बता रहा हूँ दोस्तों उतने कॉपी आप तैयार रख लीजिए। अब नंबर तीन पे आ जाते हैं हम, आईडी प्रूफ। आईडी प्रूफ में आपको लेना होगा आधार कार्ड, तो आधार कार्ड को भी आपको करनी होगी दो कॉपी। अब आ जाते हैं हम नंबर चार पे, वो है हमारा फ़ोटो। फ़ोटो में क्या करना है आपको, दो पासपोर्ट टाइप फ़ोटो लेना है, वो भी रिसेंट वाला। अब आ जाते हैं हम अपने नेक्स्ट पे, तो नेक्स्ट क्या है हमारा, जाति प्रमाण पत्र यानी कि कास्ट सर्टिफिकेट। कास्ट सर्टिफिकेट में आपको क्या करना है, चाहे वो एससी हो, चाहे एसटी हो, चाहे ओबीसी हो, आपको इसका भी दो कॉपी कराना होगा। साथ में ओरिजिनल, जी हाँ ओजी ओरिजिनल आप ज़रूर लेके आइएगा सारे डॉक्यूमेंट्स, क्योंकि आपको वहाँ पे चेक होता है। तो अपने डॉक्यूमेंट्स को आप अच्छी तरह से प्रॉपर जो है बंच बनाएंगे और उसके दो फाइल बनाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये जो एक फ़ाइल होगी और एक फ़ाइल ये, एक फ़ाइल आपकी चली जाएगी आपके आरपीएफ वालों को चेक करने के लिए और दूसरी फाइल आपके पास बैकअप रहेगी। जिस प्रकार हम हमेशा प्लान ए और प्लान बी बनाते हैं, उसी प्रकार हमने जो है डॉक्यूमेंटेशन के लिए प्लान ए और प्लान बी बनाया है। एक जो आपके पास बैग में रहेगा सेफ ऑल द टाइम, कि अगर कुछ भी नीडेड हो जाती है, कहीं कुछ मिसमैच होता है, तो ये चीज़ आपको हमेशा बैकअप देगी। और फर्स्ट वाली चीज़ आप जो है शो करेंगे, यानी कि सभी को जो देखने के लिए जिनको देना हो कांस्टेबल को, उनको देंगे। तो ये हो गया आपका डॉक्यूमेंट को लेकर चीज़ें। आज हम बताते हैं अपने ट्रेड टेस्ट के लिए। तो दोस्तों आज ऐसा हुआ, हमारे स्टूडेंट ने हमें बताया कि सर पहले तो बता दूं आपको कि 300 से लेके 400 स्टूडेंट्स जो है आज जो है विज़िट हुए थे। उसके बाद जो है वहाँ पे पहला आपका जो है चेक किया जाता है आईडी प्रूफ, आईडी प्रूफ और आपका हॉल टिकट यानी कि एडमिट कार्ड, ये दोनों मैच करने के बाद आपको दिया जाता है एंट्री ग्राउंड के अंदर, यानी कि आपके ट्रेड टेस्ट के लिए। तो ये जो ग्राउंड मतलब यहाँ पे हॉल से है सब दोस्तों। तो यहाँ पर आपको क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपको अब जो है आपका बैच में डिवाइड किया गया था 20 और 15 के। जी हाँ, कुछ बैच में 20-20 स्टूडेंट्स थे तो कुछ कुछ बैच में 15-15। तो ये आपको दो बैच है जिसमें 20 और 15 वाले स्टूडेंट्स होंगे। ये डिपेंड करता है नंबर ऑफ स्टूडेंट प्रेजेंट हैं कितने, उसके हिसाब से जो है डिवाइड किया जाता है। उसके बाद आपको बैच वाइज बुलाया जाएगा। नंबर वन बैच, तो नंबर वन बैच को भी जितने भी स्टूडेंट आएंगे, चलिए हम 20 स्टूडेंट को रखते हैं। तो नंबर वन बैच में जो है 20 स्टूडेंट थे, तो उन स्टूडेंट्स को बुलाया जाएगा। तो दोस्तों अब हम बताते हैं आपको, हमारे स्टूडेंट ने जो हमसे बताया कि सर हम जिस बैच में थे उसमें 15 स्टूडेंट थे, यानी कि हमारे जो स्टूडेंट थे उनका एक्सपीरियंस के हिसाब से उनका जो है 15 स्टूडेंट्स का जो है उनका बैच था। और सभी को जो है वॉशरूम की साइड लेके गए। जी हाँ, और वहाँ के पास जो है एक अलग सेक्शन बना हुआ था बर्तन मांजने के लिए। जी हाँ दोस्तों, वॉशरूम के साइड ले गए क्योंकि वहाँ पे जो है एक अलग सेक्शन बनाया गया था स्पेशली फॉर बर्तन धोने के लिए। तो बर्तन धोने के लिए कितने थे, 15 बर्तन रखे गए थे और 15 स्टूडेंट्स जो है यानी कि जो आरपीएफ के गए हैं भर्ती के लिए, उनको जो है एक लाइन से खड़ा कर दिया गया और उन सभी को जो है बर्तन धोने के लिए कहा गया। तो ये सारे स्टूडेंट ने जो है बर्तन धोया। जी हाँ दोस्तों, बर्तन धोया यानी कि आपको जो है जितने भी स्टूडेंट्स को आसनसोल या हावड़ा में है आपका सेंटर, तो आप तैयार हो जाइए, आपके लिए भी अब नई नई चीज़ें ऐड ऑन होती जा रही हैं। तो आज जो है बर्तन धुलाया गया आपको, तो बर्तन को आपको अच्छी तरह से साफ़ करना है। याद रखिएगा साबुन का पानी जो है बर्तन को धोते समय एक बार चेक जरूर कीजिएगा। कभी-कभी आपको जो है उसका देखे होंगे परत जमी रहती है, जैसे ही बर्तन सूख जाता है तो साबुन का जो परत है वहाँ पे दिखाई पड़ता है। तो आपको बर्तन धोते समय इन सब चीज़ों का बहुत फोकस करना होगा। अच्छी तरह से उसको साफ़ कीजिए और पानी से जितना हो सके उतना अच्छे से क्लीन कर दीजिए। तो ये हो जाता है आपका फर्स्ट राउंड। अब हम आ जाते हैं अपने सेकेंड राउंड में। सेकेंड राउंड में आपको क्या किया गया, एक जो है गिलास दिया गया। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपको माप नहीं बताया गया, यहाँ पे एक गिलास है, उस गिलास से नाप के आपको जो है आटा दे दिया गया। अब ये आटा आपको क्या करना है, इसको जो है इन्हें गूंथना है और उसके बाद इसका रोटी बनाना है। तो रो गूंथने के लिए मैंने आपको देखिए ऑलरेडी जो है बना दिया है वीडियो एक, जिसमें आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताया है कैसे आटे को गूंथना है अच्छी तरह से मिलाने के बाद। उसके बाद क्या है दोस्तों, यहाँ पे भट्टी वाला जो आपका सिस्टम था वो नहीं है, यहाँ पे चूल्हा है, चूल्हा जो आपको नॉर्मली यूज़ करते हैं और आपको समटाइम गैस भी प्रोवाइड किया जाएगा जैसे जैसे मौसम के हिसाब से उनके पास जो है अवेलेबिलिटी बढ़ती जाएगी। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है, इसकी आपको कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये हो गया आपको भट्टी का और चूल्हा, आप चाहे गैस जो भी आप कहना चाहे कह लीजिए उसके हिसाब से। उसके बाद आपने जब रोटी बनाना है तो आपको तवे को जो है अच्छी तरह से पोंछना है कपड़े से लेके। जी हाँ, क्योंकि ऑलरेडी जो है दो तीन चार चार जन जो है बैच कंटिन्यूसली बना रही है। तो आपको सबसे पहला काम ये करना है कि जो अपना स्टेप फॉलो करना है वो ये कि आपको जो है अपना पहले बर्तन साफ़ करना है, यानी कि आपने जो फर्स्ट स्टेप में कर लिया वो, उसके बाद सेकंड स्टेप में जब आप आते हैं रोटी बनाने के लिए तो आप जो है अपने तवे को अच्छी तरह से एक बार कपड़े से पोंछ लीजिए या फिर उसे अच्छे से धो के उसके बाद ही बनाइएगा दोस्तों, क्योंकि एग्जामिनर जो है आपको फॉलो दे रहा है, मतलब आपको कर रहा है फॉलो, क्योंकि उसको जो है आपको इतना देखनी है कमी कौन सी निकालनी है कि इनको सीधा बाहर किया जाए। और जो है जो टैलेंटेड स्टूडेंट होते हैं वो कोई कमी नहीं देते, यानी कोई भी गलती नहीं करते, इसलिए उनका जो है सिलेक्शन हो जाता है। तो आपको भी सेम यही प्रोसीजर अपनाना है दोस्तों। आपको जो है जो करना है, मैंने आपको जैसे जैसे बताया है, हमारे स्टूडेंट ने जैसे हमसे शेयर किया सेम उसी तरह आप भी कीजिएगा। उन्होंने पहले तवे को अच्छी तरह से कपड़े से साफ़ कर लिया, साफ़ करने के बाद जो है उन्होंने रोटी बनाया, रोटी को अच्छे से पकाया और उसे फुला के एग्जामिनर को दिखाया। उन्होंने फिर टेस्ट किया, वहाँ पे तीन जो है कांस्टेबल हैं, जी हाँ तीन मैं आपको बस बता रहा हूँ, एक एक है टोटल, तो टोटल तीन है और तीनों जो है टेस्ट करते हैं। आपने मास्टर शेफ देखा ही होगा दोस्तों, एक एक शो आता था टीवी पे जिसमें अक्षय कुमार जो है होस्ट थे, तो उन्होंने मास्टर शेफ का बनाया था, तो उसमें आप देखे होंगे या संजीव कुमार का देखे होंगे आपने, काफ़ी लोग हैं जिनका ये शोज़ आते रहते हैं। तो वहाँ पे जो है हमेशा तीन जज होते हैं जो जो आपका खाना टेस्ट करते हैं। तो अगर दो जज ने पास किया तो आप जो है सेकेंड राउंड से थर्ड राउंड में घुस जाएंगे, और अगर एक जन को पसंद नहीं आता और दूसरे जन को भी पसंद नहीं आता तो आप समझ लीजिए कि अगर तीसरे को आ भी जाएगा तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, because of कि मेजॉरिटी जो है दो जन की मानी जाती है। तो इस प्रकार आपको जो है तीन जन में से दो जन को पसंद आना चाहिए, तब जाके आप जो है थर्ड राउंड में प्रवेश करेंगे। तो ये हो गया आपका रोटी बनाने से संबंधित जानकारी जो आज हमारे स्टूडेंट ने हमसे शेयर की कि सर हमने यही चालाकी किया था कि तवे को अच्छे से साफ़ किया था पहले, और किचन जो दिया गया है उसे अच्छे तरीके से पहले साफ़ करके सामान को अच्छे से सेग्रीगेट किया, यानी कि उसको अच्छी तरह से जो है प्रॉपर स्पेस पे जो आपकी जगह है जिन सामान की उसे वहाँ पे रखने की पूरी कोशिश किया था, क्योंकि समय ज़्यादा मिलता नहीं है, तो जितना कम समय ही हो लेकिन आपको जो है अपना होशियारी से चालाकी से अपने काम को दिखाना है वहाँ पे। यानी कि जितना आप यहाँ पे शो ऑफ करते हैं, जिसे हम कहते हैं ना कि शो ऑफ मत कीजिए, लेकिन यहाँ क्या है दोस्तों, यहाँ पे आपको शो ऑफ करना ही पड़ेगा, because वहाँ पे आपके पास समय नहीं है कि आपकी मेहनत, लगन, आपकी प्रतिष्ठा वहाँ सामने से एक मिनट में दो मिनट में दिख जाए। इसलिए जितना हो सके अपने आप को एक्सप्रेस कीजिए, बताने की कोशिश कीजिए कि मुझे ये आता है, वह आता है, वगैरह वगैरह। तो ये चीज़ें हो गई। अब आते हैं हम थर्ड राउंड में। थर्ड राउंड में आपको दिया जाएगा दोस्तों एक प्याज, दूसरा बैगन और तीसरा आ जाता है आपको, ऑब्वियसली आपको पता होगा, गेस कर लीजिए, आलू। ये तीनों चीज़ें आपको दी जाएंगी और उसके बाद इसे काटने के लिए कहा जाएगा। तो आप जब इसे अच्छे तरह से काट लेंगे, जी हाँ, काटने के बाद आपको जो है इसकी सब्ज़ी बनानी पड़ेगी। तो सब्ज़ी बनाना होगा आपको बैगन की, आलू की। तो सब्ज़ी जो है हमेशा एकदम अच्छे से ज़्यादा ऑयली नहीं होनी चाहिए। आपको देखिए ऑयल वहाँ रखा है, इसका मतलब ये नहीं कि फ्री का है तो आप दबा के जो है ऑयल डाल दीजिए। ऑयल में ही सब्ज़ी बना के पका के खिलाएंगे तो वो टेस्टी आएगी। बिल्कुल ऐसा मत करना, जितना सफिशिएंट होता है, जितना ज़रूरत हो उतना ही तेल डालिएगा, ताकि जो है आपकी सब्ज़ी जो है ज़्यादा ऑयली ना हो। और इस प्रकार बैगन और आलू की सब्ज़ी बनाकर जो है हमारे स्टूडेंट ने दिखाया। और दोस्तों आपकी सुविधा के लिए मैं बता दूं कि हम जल्द ही अपना एक वीडियो बनाने वाले हैं जो इसमें आपको आलू और बैगन की सब्ज़ी किस प्रकार बनाए जाते हैं, पूरी रेसिपी जो है आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। तो हमारे उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब आगे की प्रोसेस करते हैं। तो जब ये आपका काम हो जाएगा उसके बाद जो है आपको दिया जाएगा थर्ड राउंड। जो आपका थर्ड राउंड होगा वो होगा आपको दोस्तों दाल बनाना। जी हाँ दोस्तों, दाल बनाना। वैसे दोस्तों मैं आपको बता दूं, फर्स्ट राउंड आपको बर्तन मजवाया गया, दूसरे राउंड में आपको रोटी बनाया गया, तीसरे राउंड में आपसे सब्जी बनाया गया। तो ये चौथा राउंड है। बट ऐसा नहीं होता, क्योंकि जब अगर आपसे ये आप इसमें पास हो जाते हैं, जिसमें जिसे कहते हैं हम सिलेक्शन हो चुका है लगभग, उनसे जो है एक राउंड एक्स्ट्रा लिया जाता है, लेकिन सभी के लिए नहीं है, ये सिर्फ सेलेक्टेड स्टूडेंट का है। जब ये आपसे हो रहा है तो आप समझ जाइएगा कि आपका सिलेक्शन पक्का हो चुका है। तो ये उन सभी के लिए है। तो ये अगर इसमें क्या होता है, कभी दाल बनाने होता है, किसी को किसी के मनपसंद चीज़ें बनाने को कहा जाता है कि आप क्या बना के दिखा सकते हैं, ये आपका अपना इसका स्किल है। यानी कि आप जब तीसरा राउंड पार कर लेते हैं तो आप समझ जाइएगा कि आप जो है पास हो चुके हैं, आपको कोई चिंता की ज़रूरत नहीं है। चौथा राउंड सिर्फ जो है वो फॉर्मेलिटी होती है, मतलब कि एग्जामिनर सिर्फ अपना देखना चाहता है कि आपका स्पेशलिटी क्या है, आप क्या अच्छा बना सकते हैं अपनी पसंद से। अगर जब आपको इजाज़त दी जाती है तो इसका अर्थ ये है कि आप जो है ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुके हैं। बस यहाँ पे एक नॉर्मल सी अपनी फॉर्मेलिटी है कि आप अपना टेस्टी यानी पसंदीदा भोजन क्या बनाते खिलाते हैं। तो ये ही चीज़ें आज हुई दोस्तों। और इसी प्रकार हमारे जो स्टूडेंट ने हमसे बात की थी, जी हाँ, राहुल तांबेकर का नाम उनका नाम है और इनका जो है सिलेक्शन हो गया। हमारी तरफ से इनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। और हमारे बाकी के स्टूडेंट जो हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए भी बहुत बहुत शुभकामना है कि आप भी पूरी तरह से फॉलोअप लीजिए और अच्छी तरीके से जाइए दोस्तों, मेहनत से जाइए, लगन से, और अपने काम को अंजाम दीजिए। और उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सभी का रिजल्ट जो है सक्सेसफुल हो और आप सभी लोग पास हो। Thank you so much दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए एक्सपीरियंस के साथ, एक नई जानकारी। तब तक के लिए शुभ रात्रि।